नुम्स्ट कर दोस्तों आप देख रहें सनवाल एजुटेक टूटि लेए दोस्तों बात करेंगे बीएस सी थर्ड यह यह एक्जम से दोजार चोविस का मैंने एक्जाम का पेपर रेगुलर एक्सजिटर नॉन कॉलेज के लिए सबीके लिए काम आने वाला पेपर रहा है मै पर फैस्स क्योशन के बारे में पहला क्योशन कि आप पूछाना पर वल्य को परिभासित कीजिए तो वल्य को रिंग भी कह सकते हैं तो इसकी परिभासित लेख सकते हैं एक रिंग्या वल्य कहलाता है दूसरा कि सुनता है विभाग वल्य को परिभासित कीजिए तो विभाग वल्य होता है यदि आई किसी वल्य में वल्य आर में एक गुणजावली होतो समुचे आर बटा आई बराबर आई प्लस ए बटा ए तो यहां पे आर हो सकता है और निवन परकार परिभासित इसका कर सकते हैं योग पलस गुनन जो संक्रियां को फड़ एक वल्य होता है यह पलस है पलस भी बराबर आज़ कोष्ड़क Tag Pauls क्या हुआ मेले ब्राबर योग्वल्य आज आ पलस भी होग्या ड़ तोट आय को परिवसित कीजिए माना V और F एक सदी समस्थी कहलता है तो व बराबर L कोश्टक में S क्या होगा परी सदी समस्डी होगा उसके बाद हैं बात करते हैं कि सदी समस्टी का आधार परिवासित कीजी तो यहां पर आधार पूचा है तो आपको क्या लिखना होगा सदी समस्टी V कोश्टेक एप का एक उप समुच्चे S V F का आधार कहलाता है यदि A S और L I है B क्या है S और V का जिनक है L.E.V तो L.COSTEC में ऐसे हो गया तीक है इसके आंसर आपको स्क्रीन पर भी दिखा दूँगा वहां से भी आप देख सकते हैं रेकिक रुपांतन को कोटी तथा सुनेता को परिवासित कीजी तो रेकिक रुपांतन को कोटी और तथा सुनेता को परिवासित करेंगे तो क्या लिखेंगा पर रेकिक रुपांतन को कोटी माना T सदी समझती V और F से और तो V-F में परिवासित एक रेकिक रुपांतन है जहां V और F है V-COSTEC-F परिमित वीमिय समझती है तब T के वीमा की कोटी कलाती है इसे P-COSTEC-T से व्यक्त किया जाता है तो P-COSTEC-T बराबर क्या होगा है D-I-M-R-COSTEC-T रेकिक रुपांतन सुन्यांक रहेगा इसका Alpha T और D-I-M-N-COSTEC में T आएगा नेक्स आता है 6 नंबर शिल्वेस्टर का सुन्यांका का सुन्यता का नियम परिवासित किरना होगा इसमें आपको नियम परिवासित करेंगे तो यदी, टी, सदी, समझती वी और एप में वी एप से वी डैस एप में परिवासित एक रेकिक रुपांतन है जहां वी और एप वी कोश्टग आप परिमित वी में है तो यहां पर आपको सुत्र लिखना होगा जो आपको स्क्रीन पर दिखा दूँगा लाश के अंदर है दो नंबर क्यूशन आता है यह बड़ा क्यूशन है तीक इसमें आपको सिद्ध करना होगा और अथवा के अंदर भी आपको देखने के लिए मिल रहा है यह बड़ा क्यूशन है यहां पर आपको देखने के लिए मिलने वाला है यहां पर आपको L.I या L.D की जांच करने होगी ुनिट फॉर की बात करते हैं पांच नमर क्यूशन फॉरों को देख लीजिए और इन उनिज्वाय्शन वासरा रटके जाना होगा क्यूशन फॉल सुल करकर जाना होगा सिक्स नमबर क्यूशन आता है यह ऐतास्थां अंदर दौस्ट अधरा मिल जांगा मिल जाएगा साथ नमबर क्यूसन के बात करते हैं लगवग इसमें पांस पॉंट दे रहे हैं तो किसी वल्य आर्किक नहीं अब यह बी सी के लिए ग्याद करना होगा इनको आठ नमबर है यह भी बड़ा क्यूसन है नो नमबर क्यूसन दस नमबर नमबर की बानता है सिद्व कीजिय की परती चित्र नहां पर कुछ समीकन दे रहे हैं और उसको ग्याद करना होगा समझे देर रहे कि तुल्य तुल्य का रहीता है तो ये पेपर आपका क्या हो चागा दोस्तों complete हो चुका है तो first question के पहले और six तक मैंने answer की बता दिया है दुबारत से आपको answer की आपको दिखा देता हूँ screen पे ताकि आप समझ सकते हैं और वीडियो को ज़्यदे ज़्यदे like करें, share करें यह answer की पहले का पहला है, दूसरा एक किसी student के दुवारा बनाए गई है तो आप इनको समझ सकते हैं थोड़ी से writing ऐसे हैं बड़ आप इनको देखके ही समझ सकते हैं पहले के हैं सारे यह point है, जितने भी 6 point है, 6-6 answer की है, note कर सकते हैं आप इसको यह पहले का 4 हो गया, उसके बाद में पहले का 5 हो चुका है, और यह पहले का 6 हो चुका है ठीक है, अब आपको next वीडियो में mathematics का तीसरा paper देखने के लिए मिलेगा, यानि कि मैंने बीसरी के complete paper ढाल दिया पर फिजीज केमेस्टि मैत के लगवश सारे paper आज चुके हैं, तो आप तियारी कीजिए, 2014 का paper आए, धन्यवाद